वेलकम बैक डियर सब्सक्राबर्स तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे आप अपने वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा सकतो मतलब कोई भी नॉर्मल क्वालिटी की वीडियो को या फिर कोई लो क्वालिटी की वीडियो को 4K हाई क्वालिटी में कैसे convert कर सकते हो और आज मैं आपको सबसे easy तरीका दिखाने वाला हूँ जिसको follow करके आप अपने वीडो की quality को 4K में convert कर सकते हो तो वीडो पर last तक बने रहें और चलिए वीडो को start करते हैं तो वीडो की quality बढ़ाने के लिए हम use करने वाले हैं CapCut app तो आपके पासे CapCut app होना चाहिए अगर आपके पासे CapCut app नहीं है तो आप मुझे Instagram पर message कर सकते हो CapCut app के बारे में जानने के लिए Instagram ID आपको screen पर देख रहा होगा और CapCut को use करने के लिए आपको किसी VPN से connect होना पड़ेगा तो VPN जो होता है वो आपको Google Play Store मिल जाता है बिलकुल free में काफी सारे महां मिल जाएंगे कोई सा भी एक install कर लेना जैसे कि मैं super VPN को install करके रखाऊं जो भी आप install करोगे उसे open करना और connect को उपर click करके VPN से connect हो जाना मतलब first step में आपको VPN से connect हो जाना है उसके बाद second step में आपको अपने CapCut को open करना है तेने new project को उपर click करना है और यहां से अपनी वीडो को select कर लेना फोटो और वीडो का section दिख रहा है तो आप वीडो वाले section में रहना एंड यहां से अपने वीडो को select कर लेना उसके बाद create को पर click कर देना है तो आपका जो वीडियो होगा वो यहां पर add हो जाएगा एंड उसके बाद आपको इसको पर click कर देना है ठीक है तो आपको effect वाले option को पर click करना इसमें आपको चार options मिलेंगे आपको यहां पर video effect को पर click करना होगा इसमें आपको click करना होगा तो बहुत सारे effect आपके सामने आजाएंगे बट आप यहां पर lens वाले option में आजाना means lens वाले category में आपको आजाना है और उसके बाद यहां से आपको smart star pin effect क लिख रहोगा आप देख सकते यहां पे भी है और यहां पे भी है आपको सेलेक्ट करना है यह नॉर्मल वाला स्मार्ट सार्पन यह जो प्रो वाला स्मार्ट सार्पन है इससे आपको यूज नहीं करना है ठीक है तो आप यह नॉर्मल वाले को सेलेक्ट कर लेना सेलेक्ट करन करने के लिए यह जो अड़ जेस्ट का option देक्र इसके ओपर क्लिक करना है और यहां पर आपको फिल्टर का option मिल ला हुआ इसे बिल्कुल Zero कर देना है और यह जो blur है इसे भी बिल्कुल Zero करना है यह दोनों का जरुत हमें नहीं है तो इसले आप इन दोनों को बिलकुल जीरो कर देना उसके बाद यह जो रेंज है इसे आप को यहाँ पर फिप्टी के आसपास रग mention 50 व्याभ रख सकती हो । भीटी के आसपास रख देना है उसके बाद यह जो सार्पेन है इसे आप यहाँ पे जितना आपको quality increase करने उतना आप यहाँ से increase कर सकते हो लाइक यहाँ आप देख पारो जैसे जैसे हम इसे increase कर रहे हैं व्यूड़ो के quality enhance हो रही मतलब व्यूड़ो के quality यहाँ बढ़ती जारी ठीक है तो जितना आपको लगते है कि हाँ इतना quality अच्छा लग रहा है उतना आप इसे increase कर लेना लाइक में इसे यहाँ पे 70 के आसपास रख देता हूं काफी अच्छा हमारे व्यूड़ो का quality हो चुक है उसके बाद done कर लेते तो आप यहाँ देख सकते हूं यह normal व्यूड़ो के quality और यह 4K में convert करने के बाद आप देख पार, effect apply करने से बिलकुल 4K में हमारे जो व्यूड़ो वो convert हो चुक है बट इसमें आपको एक और step करना होगा तब जाके आपका व्यूड़ो देखने में अच्छा लगेगा क्या करना है कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूं लेकिन उससे पहले आप इसे effect के उपर पूरा को पूरा व्यूड़ो में यह effect apply हो चुक है और व्यूड़ो हमारी 4K में convert हो गया है ठीक है अब आपको इसे व्यूड़ो को एक्सपोर्ट करना है एक्सपोर्ट करने के बाद हमें एक और step करना हो तब जाके व्यूड़ो देखने में अच्छा लगेगा तो आप य इक्सपोर्ट वाले सेटिंग के उपर क्लिक करना, यहाँ पर क्लिक करके सभी चीजों को बिल्कुल मैक्स करदाना, ताकि quality बिल्कुल भी लूजना हो, और यहाँ यहाँ पर क्लिक करना होगा और यहाँ फोड़ा सा वेट को आपको एक्सपोर्ट होगा इसपोर्ट हो चुक है अब आप यहां पर done के उपर क्लिक कर देना यह ready हो जाएगा ठीक है अब उसके बाद आपको फिर से new project के उपर क्लिक करना होगा और अभी जो video export हुए उसे आपको select करना है and create के उपर क्लिक कर देना तो आपका जो video को यहां add हो जाएगा उसके बाद इ है इसको पर क्लिक करोगे तो इसमें भी आपको बहुत सारे options मिलेंगे इसमें घबराना बिल्कुल भी नहीं है आपको 2-3 चीज़े सिर्फ करनी यहां पर आके आपको brightness को थोड़ा सा increase करना है contrast को आप यहां पर increase कर सकते यह आपके उपर depend करता है अगर अच्छा लगे तो क बढ़ियां लगने लगा है बहतर हो चुकी है हमारी वीडो आई के exposure को और increase करें तो यह और अच्छा लग रहा है जैसे के saturation भी increase कर देते तो और यह बेटर हो चुका एंड उसके बाद done कर देते तो आप यहां देख सकतो पहले के comparatively वीडो काफी अच्छा हो गया मतलब थो यह हमारा before देख सकतो बिल्कुल नार्मल सी quality भी normal color भी normal बिल्कुल raw है ठीक है अब यहां आप देख सकतो एडिट करने के बाद quality 4K में हो गया colors वागेरा भी अच्छे हो चुके आप यहां देख सकते हो ठीक है तो इस तरीके से करेंगे आप अपने वीडो को 4K में convert कर सकते अब इस वाले raw को मतलब की before वाले को मैं delete कर देता हूं यह तो आपको दिखाने के लिए लाया था यहां ठीक है अब आपने वीडो को अपने device में save करने के लिए फिर से आपको सेम काम करना हो editing हमारी हो चुकी ठीक है वीडो बिल्कुल 4K में convert हो गया और कुछ करने की ज़र करके इसे export कर लेना save to device को पर क्लिक कर वेती export हो जाएगा ओकी तो आई होप आपको यह वीडो पसंद आया होगो अगर पसंद आ है तो लाइक जरूर से कर दो वीडो को और कुछ प्यारा से कमेंट भी कर सकते हूं मिलते है नेक्स्ट वाली वीडो में तब तक के लिए बाइि प्यार कर से कiblengे भी टाइएव प्यार अचर है ज्यार है अज़ते है उ। एक दक कर समय कर दो आई है